कभी हमने सुना नहीं था कि कोई मंत्री अपने आप को चोरों का सरदार कहता है और उसमें मुख्यमंत्री अगर उनको कैबिनेट में टोकते हैं तो वो कहते हैं आप क्या इस्तीफा दे दूंगा और उसकी पेशकश करते हैं।
कृषि मंत्री जो है माननीय सुधाकर सिंह जी कैबिनेट का मंत्री बने, लेकिन कैबिनेट का बंगला नहीं लिए, अपना गार्ड और एथी रिटर्न कर दिए, घर पर सिक्योरिटी को भी।
लगतनी bhojpuriyasamachar में राउर स्वागत बटुए। बड़ा ही बयान चल रहल बा बक्सर जिला में। सुधाकर सिंह सूबा के कृषि मंत्री जवन नया नया बननी है, एगो जनसभा के संबोधित करत कह दिहनी कि कृषि विभाग में करप्शन हो गईल बटुए, लूट मचल बटुए, एह करप्शन के हम सरदार हई। यानी कृषि विभाग में सारा चोर बैठल बड़न, ओह चोर के हम सरदार हई। अब का बक्सर जिला भी कहाँ पीछे रहे वाला बटुए। बक्सर जिला के सांसद आ सह केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे के भी बयान आ गई। यहाँ
कृषि मंत्री ही कह रहा है कि हम चोरों के सरदार हैं, तो चोर और चोर का विभाग पूरा चोर और उसके सरदार है। मैं दुर्भाग्य है, ऐसा कभी हमने सुना नहीं था कि कोई मंत्री अपने आप को चोरों का सरदार कहता है और उसमें मुख्यमंत्री अगर उनको कैबिनेट में टोकते हैं तो वो कहते हैं आप क्या इस्तीफा दे दूंगा और उसकी पेशकश करते हैं, कहते हैं हमारे नेता तो लालू प्रसाद जी हैं, लालू प्रसाद जी। सही में ये तो डमी मुख्यमंत्री है, ये मुख्यमंत्री शैडो मुख्यमंत्री है। असली रिमोट तो लालू प्रसाद जी के हाथ में है। अपराधी, भ्रष्टाचारी, ऐसे तमाम लोग, ऐसे लोग जो आज उनके कैबिनेट में हैं, ऐसे लोग जो जेल गए, जेल आए, जो लूट में किसानों के तमाम चीज़ों को लूट लिया, आज उनको कृषि मंत्री बना गया और वो कहते हैं कि चोरों के मैं सरदार हूँ। दुर्भाग्य है बिहार का।
बताया जा रहा है कि कृषि मंत्री जो है बक्सर में धान घोटाला भी उनके उन, उनका आरोप है।
भाई आप जानते हैं, पूरी दुनिया जानती है कि पूरे जेल में बंद थे, वो मुजरिम हैं, उसके बावजूद उनको उन्होंने कृषि मंत्री बनाया और आज कृषि मंत्री कह रहे हैं मैं चोरों का सरदार हूँ। और वो जब वो टोकते हैं कि ऐसा क्यों बोलते हो, तो उसके बाद कहते हैं हमारा नेता तो लालू प्रसाद है। दुर्भाग्य है।
यहाँ के मीडिया कर्मी से बात करत रउरा सबके bhojpuriyasamachar सुनाई। मीडिया करत कर्मी से बातचीत करत कहनी कि रिमोट कंट्रोल से चले वाला ई मंत्री जी हवें, लालू के अधीन काम करे वाला ई मंत्री जी हवें। अब बताई भला कि जहाँ सूबा के मुख्यमंत्री कह रहल बटुए आ कि हम चोर के सरदार हई, कतना दुर्भाग्यपूर्ण हास्यास्पद हास्यास्पद बटुए, माने हंसे जोग बटुए।
ओही जे अब राजद के भी रिएक्शन आ गइल बा। राजद के प्रखंड अध्यक्ष नागेंद्र सिंह बानी, उहाँ के कहतानी कि मंत्री जी पहिले अपना घर में झांक के देखल जाला। रौरा साथे जब गठबंधन में ई सरकार रहल हिया, पूरा सिस्टम कोलैप्स हो गईल रहल हटुए, धरातल पर कौनो काम ना होत रहल हटुए। धरातल पर स्थिति ई रहे कि किसान के लाभ ना मिलत रहे आ लाभ ना मिलला के बाद कागज पे देखावल जात रहे कि कुल काम चकाचक बटुए। अगर उजागर करल गुनाह हटुए तो ऐसन युवा कृषि मंत्री लगातार उजागर करी हैं। यहाँ के जौन राजद के प्रखंड अध्यक्ष बानी वहाँ के यहाँ तक भी कह
भाग्य है कि अश्विनी कुमार चौबे जैसा मंत्री और लोकसभा का सांसद बना, जो कि आज तक ले इस क्षेत्र का कोई भी काम सही सुचारू रूप से नहीं किया और दूसरे पर आरोप लगाते हैं। ईमानदार व्यक्ति सुधाकर सिंह माननीय मंत्री, और उनको कह रहे हैं कि चोरों का सरदार है, चोर है। आपकी सिस्टम जो पीछे से बिगड़ी हुई थी उसको सुधारने के लिए उन्होंने कहा कि कृषि विभाग का जितने भी कर्मचारी हैं वो लूट का विभाग बनाए हुए हैं, और वो तो ऐसे आदमी है कि जो कि सरकार का खर्च बचाने के लिए मंत्री के पद पर रहते हुए, कैबिनेट स्तर का मंत्री होते हुए भी नहीं वो बंगला लिए और नहीं वो सिक्योरिटी गार्ड, सब कुछ लौटा दिए। माननीय मंत्री जी, आपको मालूम नहीं है कि भागलपुर से आकर अश्विनी कुमार चौबे जी आप मंत्री बने और मंत्री बनकर एम्स आया तो भागलपुर लेकर चले गए हो। सुधा माननीय कृषि मंत्री जो है माननीय सुधाकर सिंह जी कैबिनेट का मंत्री बने, लेकिन कैबिनेट का बंगला नहीं लिए, अपना गार्ड और एथी रिटर्न कर दिए, घर पर सिक्योरिटी को भी लौटा दिए कि खर्चा अधिक बिहार सरकार का पड़ेगा आया। और ये मालूम नहीं है कि वो हर शनिचर को अपने गांव में आकर जनता दरबार लगाते हैं, किसानों के हित के बात बतियाते हैं और कहते हैं भ्रष्ट आपकी जो पिछली सरकार थी।
यहाँ के जौन राजद के प्रखंड अध्यक्ष बानी वहाँ के यहाँ तक भी कह देनी कि मंत्री जी शायद रौरा मालूम नहीं खे कि जहिया कैबिनेट के शपथ ग्रहण सुधाकर सिंह ले लें वही दिने अपन सुरक्षा वापस करा देलें, सरकार के अतिरिक्त बोझ ना लेवल चहलें। आ इहे ना सरकारी गाड़ी तक यूज ना करेलन। आ सबसे बड़ा चीज कि सुधाकर सिंह हर शनिचर के ट्रेन से, एगो मंत्री होते हुए ट्रेन से अपन जनता के बीच में जालन, उनकर समस्या के निदान करेलन। तब आरोप प्रत्यारोप के दौर जारी बटुए। रौरा सबके दोनों पक्ष के बयान bhojpuriyasamachar सुनावे जा रहल बटुए।
कि सुधाकर सिंह अ, के जे पार्टी के बानी राजद के प्रखंड अध्यक्ष वहाँ के का कहनी आ साथे साथे केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे जी का कहनी सब कुछ बयान सुनाई। bhojpuriya samachar से चंद्रशेखर सिंह की रिपोर्ट। धन्यवाद।